वो मुला मेरे मौला है कैसी रुसवाई क्यों आई है दुभाई इमान मेरी बेटी, मेरी बेटी इमान इमान, इमान, इमान इतने अच्छे भले लड़के तुम्हारे पीछे पागल थे लेकिन तुम्हे तो बस हारिब ही चाहिए था मौम, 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 मौम हारिब अच्छा है बस बता नहीं उसे कभी कबार क्या हो जाता है इतना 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 कंसरवेटिव बहेव करता है बस मुझे उसी से इरिटेशन है, that's it हारिब खाना कैसा लगा तुम्हें? जी आंटी, खाना वाकी बहुत नसेगा था आखर बना किसकी सुपरविजिन में था? आपसे हारिब तुम्हें अंबर के नहें गर का इंटिरियर देखे? आपसे हारिब तुम्हें अंबर के नहें तुम्हें नहें रहना है अंकल, इस बारे में हम पहले भी बात कर चुके हैं फिलाल मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं बलबता अबर चाहती है तो वो शेटिंग चेंज कर सकती है उसका अपना गर है ठीक है, टेक यूर टाइम लेकिन अल्टिमेटली तो तुम दोनों को इस कर में रहना इसलिए आउन अन आफ वहां चकल लगाते रहा करो अब देखो ना, मैं नहीं चाहता कि वो प्रापरटी में रेंट आउट करूँ अब इस तरह उसका डेसाइन और इंटीर बगारा सब खराब हो चाहेगा इसलिए जतना जल्दी हो सके उसे इस्तेमाल में लाएचाए जे अंकल, बिल्कुल ठीक है रहे हैं आफ अब बोलो भी मुझे हैं क्यों बुलाया कि सिर्फ खाने आयो तरह जाना में उसे फारा कि बंउजuben लीड़ के में लाएचा आध सब्हू करना थैके कमें डुआ में इस। छुद आई में डेकर शार में गर सका मैंशर बहरा कि व्या हो ब्लाने की लिए उन्हाने केली ढुना स्कुलरा की मं आता पारा हो अफिस में मेरी एक बहुत ज़रूरी चीज पड़ी है औरो मुझे हर कीमत पे चाहिए और ये काम सिफ तुम ही करो जकती है अजय के चीज है एक फाइल है जिसमें मौडल्स के अउडिशन का डेटा है उसके साथ एक सीडी पड़ी है तेखो एनि वो मुझे हरा हाल में चाहिए प्रीस किसी भी तरीके से तुम आफिस जाके मुझे वो उसीडी ला दो एक सा क्या है एक सीडी में तुमें कैसे बताओ त यह को बहुत लंबी कहानी है तुम इस अकीकत को बिल्कुल नहीं जानती हो लेकिन एक मुझे से बादा करो कि तुम ये बात किसी को नहीं बताओगी मैं तुमसे बादा करती हूँ मैं किसी को नहीं बताओगी लेकिन तुम मुझे सब सच बताओ हाँ ठीके मिस्स बेदा दो गटिया इंसान, मुझे तुमसे यह उमीद नहीं थी इमान मेरी दोस्त थी जैलिसी मुझे भी थी उससे मगर मैं इतनी गटिया हरकत कभी नहीं कर सकती थी तुमने कुछ पैसों के लिए उसकी जिन्देगी खाराब कर दी देखो यह नहीं मुझे अपनी गलती का एसास हो चुका है मैंने एमान के साथ जो भी किया मुझे उसकी सजा मिल रही है जगा जगा ठोकरें खाने को मिल रही है काम के लिए तरस रहो में और एक और एक नशा है जब आप पीछा नहीं छोड़ा बहुत तकलीफ में हो देखो अभी भी वक्त है देखो मैं जानता हूँ जब तक मैं अपनी गलती का जाला नहीं कर लेता मुझे सजा मिलती रही है इससे लिए रहो हूँ के प्लीज हेल्प मी एक बार सिर्फ एक बार वो सीडी मुझ तक पहुचा दो तो मैं इसे अपने हाथों से जाय कर दूगा मगर अब तक तो इस बिचारी की वीडियो इंटरनेट पर वो वीडियो अप तक इंटरनेट पर नहीं गई देखो वो सारा डेटा दिलावर ने मुझे दिया था चुपा के लखने के लिए क्योंकि उसके फार्मोस में छापा पड़ा था पाबर और दिलावर अपने पास कोई भी सबूत नहीं रखना चाते थे इसलिए वो सीडी मैंने पास शुपा के रख लिए अपने ड्रामे अद्वा पता क्या हुआ मुल्क से बाहर फरार होते हैं वक्त उमका आदा समान यहीं पर रह गया था जिसमें वो सीडी भी शामिल थी खुदा करे कि वो सीडी अब तक किसी की हाथ ना लगी बहुत जल्दी ख्याल आ गया तुम्हें सब खत्म हो चुका है और क्या गारेंटी है कि वो सीडी अब भी उस ओफिस में होगी मुझे यकीन है नहीं वो सीडी अभी तक ट्राम में होगी क्योंकि मैंने खुद अपने हाथ चुपा के रखी थी देखो अगर तो वो सीडी के सीडी आथ नहीं लगी तो अभी कुछ नहीं बिगड़ा, बस प्लीज किसी तरीके से वो सीडी मुझ तक पहुचा दो तो क्या गरांटी कि वो सीडी तुम जाया करने के लिए मांग रहे हो या फिर समसे में तुम्हारे सामने वो सीडी जाया कर दूँगा मैं ये काम खुद करना चाहता हूँ, इसलिए तुम्हे कहरो मेरी बात का यकीन करो, प्लीज मैंने मुल्क से फरार होते वक्त भी दिलावर और बावर के मांगनें पर भी वो सीडी उनके हवाले नहीं की थी क्योंकि मैं वो सीडी फ्यूचर में अपने फाइडे के लिए इस्तमाल करना चाहता था और उनके सामने बहाना बनाया था कि सीडी वो मोच चुकी है, इसलिए तो दिलावर ने मुझे एजंसी से फाइल करवा दिया एको मुझे यकीन है कि वो सीडी उनके हाथ नहीं लगी, अगर लग गई होती तो अब तक इमान की वीडियो इंटरनेट पे अपलोड हो चुकी होती wafrat आरीए मुझे तुमसे सल्मान, और उस दिलावर से भी, अगर मुझे यह पता होता ना तुम्हें हमान की जगा कभी नहीं लेती और तुम्हें और उस दिलावर को पुलिस के हवाले कर देती तुमने उस दिलावर को नहीं चुनने की देखो है नि मैंने बहुत मजबूर हो कि तुम्हें सारी हकीकत बताई है प्लीज ऐसा कोई भी खलत कदब मत उठाना वो लो बहुत खतरनाक है ने तुम तो खुशनसीब हो कि अभी तक उनका अगला शिकार नहीं बनी शुकर अदा करो इस बात का शायद तुम्हें मान की नि असल में उन्होंने तुम्हारे जाने के बाद काफी अर्से तक कोई कॉडिनेटर हायर नी किया लिकिन कुछ टाइम पहले एक नया बंदा आया जिशान मुझे तो वो एक आंक नहीं बाता वो एक नंबर कर छिछोरा इंसान है वो तुम्हारे आफिस नहीं बैठता है बस द कोड़ा टाइम दो मैं मौकर लगते ही वो सीरी ढूंदती हूं और उसके बाद शायद मैं खुद भी वो जगा छोड़ दो थैंक यू एली इस तुम्हारा मुझे बहुत बड़ा आइसान होगा प्लीज मेरी एक बात सुनो एस पॉसिबल ओ जगा छोड़ तो तुम्हारे प्लीज चाहूं प्लीज क्या हुआ तुम्हारा फोटो शूट तो शाम की खत्म हो गया था अहां वो बस मैं निकली रही थी गाड़ी का वेट कर देए अरे तुम्हारे तुम्हारे रात हो गई है सब लोग जा चुके हैं ऐसे में तुम अगेले किस तरह आप बहार गाड़्स है ना मेरी गाड़ी बस आती ही होगी थैंक यू आप जाए तुम्हारे ना ना तुम्हार घर डॉप कर देता हूं आपको समझ नहीं आरी मिस्टर जिशान मेरे फ्रेंड ने मुझे पिकरने आ मिस्टर ने झाल झाल वही हुआ जिसका मुझे डर था या तो वो सीड़ी किसी और के हाथ लग गई या फिर शानी के ओ कॉर्ट सनमान ये तुमने अच्छा नहीं किया एमान के साथ मेडम आप अप तक जाना है मैंने दर्वादे बंग करने हम मैं बस निकल रही ती मैं वो कीज बूल गई ती आप है मुझे ब्योकुप समझती है या मुझे पता नहीं चलता निशान और रहनी पीछे अकेले ती देर क्यों बैठे थे कर्टिया लोग लफंगा अपना मतलब पूरा करके लडगी को बेज चोड़के खुदफा हो गए एक से बढ़का रेक कमीने लोग खैर सानू की मुझे बढ़के लोग करके लोग पूरा करके सानू कर चैर आपैक सिस्क्रांट झाल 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 या झाल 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 के बिस्तर पर लेटी जिन्देगी मौत की कश्मा कश्मी खुदकुशी की कोशिश कर चुकी थी और आज ऐसा करने वालों को जीने का होसला देती यालने तुने मुझे कब इतना मजबूत बना दिया मुझे एसासी में हुआ शायद ये सब तुझसे नेक कुमान रखने का नतीज है तुम मुझे इस रास्ते पर डाने माननों को इसका अज़र देना कि अजब एसाने माननों को विज़ाए प्रफेश पत्रफेश इंप सुष्ट एप सुष्ट करते हैं हापी बढर्डड़े तू यू हापी बढर्ड़े टीये रामबर हापी बढर्ड़े तू यू थैंक यू दैट, आइन्यू इट कि आप और हारिप मिलकर मेरे कोई ना कोई सर्प्राइज दरूर प्लैन करेंगे वेई ये सर्प्राइज तो था हारिप की तरफ से अब एक सर्प्राइज तुम्हारे लिए है मेरे पास वो क्या? तुम्हारी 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 मैं लिट्री तुम्हारा बट्देप हो गुग यह सर्प्राइज तो सर की तरफ से ये स्वर्प्राइज तो सर की तरफ से और अधैसल सॉसम अरे आउना बिटाप के काटो आज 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 आए भाई everybody और अगर डैटी सबके सामने तुम्हारा नाम ले भी लिया तो तुम्हे सबको सच पताने की क्या अज़ा हुए जी